Hello friends, BSc second semester chemistry का जो हम लोग यूनिट वन देख रहे हैं, chemistry of carbohydrate, carbohydrate का रसायन, ठीक है। तो आज उसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक Sucrose, Maltose तथा लैक्टोज, ठीक है, इन सब के बारे में आज हम लोग जानने वाले हैं। इसका मोलिकुलर फार्मूला क्या होता है, स्ट्रक्चर क्या होता है, हावर्थ स्ट्रक्चर क्या होता है, इन तीनों का देखेंगे, ठीक है। बहुत ही आसानी से आप खुद बना पाओगे, ठीक है। तो यार प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना। तो चलो बात करते हैं Sucrose, Maltose और लैक्टोज को एक एक करके हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो देखो इनको एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं Sucrose को। तो Sucrose को देखो, Sucrose का जो मोलेकुलर फार्मूला होता है पहले उसकी बात करते हैं, फिर ओपन स्ट्रक्चर की। मोलेकुलर फार्मूला इसका होता है C twelve H twenty two O eleven, ठीक है, ओ इलेवन। ये आपका क्या होता है Sucrose का फार्मूला, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ठीक है। क्या होता है ये Sucrose होता है, ठीक है। अब जो भैया ये Sucrose है, आप इसकी ओपन स्ट्रक्चर कैसे आप बना सकते हो, बहुत ही आसानी से ट्रिक से आप बना सकते हो, ठीक है। आपको देखो ओपन स्ट्रक्चर बनाने के लिए ग्लूकोज और फ्रक्टोज की ओपन स्ट्रक्चर बस पता होनी चाहिए। इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको ग्लूकोज की ओपन स्ट्रक्चर बनाना और फ्रक्टोज की ओपन स्ट्रक्चर बनाना सिखाया है, ठीक है। तो देखो बना के आपको दिखाते हैं, यहाँ पे सी ओ एच, यहाँ पे एच लग गया, फिर देखो यहाँ पे सी आपका यहाँ पे ओ एच और इधर फिर एच लग गया, फिर यहाँ पे सी एच ओ एच, ठीक है। और फिर आपका क्या आ जाएगा नीचे, फिर यहाँ पे देखो सी, इधर राइट साइड पे ओ एच, इधर लेफ्ट पे एच, फिर यहाँ पे आपका ओ एच हो जाएगा सी ओ एच, ठीक है। यहाँ पे आपको जगह भी छोड़ दो क्योंकि ऑक्सीजन लगाना होता है, उसकी अल्फ़ा वाली है इसकी, ठीक है। अल्फ़ा ग्लूकोज का बना रहे हैं हम लोग। और यहाँ पे से आपको ऑक्सीजन जोड़ देना है, देखो इस वाले बॉन्ड से आपको यहाँ पे ऑक्सीजन जोड़ देना है, ठीक है। ये आपका अल्फ़ा ग्लूकोज हो जाएगा। तो देख सकते हो ऑक्सीजन जोड़ दिया, इसका नाम क्या होगा, अल्फ़ा ग्लूकोज। तो सिंपल इसको लिख लो, अल्फ़ा ग्लूकोज है ये, ठीक है। तो अल्फ़ा ग्लूकोज हो गया। अब ये जो अल्फ़ा ग्लूकोज है अभी आपको बताएंगे कैसे बनेगा। अब अल्फ़ा ग्लूकोज हो गया, अब आपको बनाना है बीटा फ्रक्टोज। कैसे बनाओगे, देखो C H two O H, फिर यहाँ पे सी, ठीक है। आपको देखो छः कार्बन होते हैं, छः कार्बन बना सकते हो। यहाँ पे आपका ओ एच और यहाँ पे एच हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सी, फिर यहाँ पे आपका ओ एच, इधर एच, फिर आपका सी, फिर इधर ओ एच हो जाएगा, इधर एच, ठीक है, और आपका फिर C H two O H. आप देखो इस पे भी आपको ऑक्सीजन वैसे ही दिखाना है, देखो ये ऑक्सीजन और इस वाले बॉन्ड से जोड़ देना है, ठीक है। यहाँ पे हमने क्यों छोड़ दिया, क्योंकि अब आपको इधर क्या करना है, देखो बताते हैं आपको। यहाँ पे होता क्या है, ऐसे तो ओ एच, ठीक है, ओ एच होता है बीटा वाले पे, लेकिन अब इसके बाद अभी ये आप समझ लो बीटा फ्रक्टोज है, लेकिन जब आप बाद में करोगे तो इस ओ एच को हटाना पड़ेगा, क्योंकि अब आपको दोनों जोड़ कर दिखाएंगे। तो ये समझ गए अल्फा ग्लूकोज और बीटा फ्रक्टोज की स्ट्रक्चर है, ठीक है। इतना इसके पहले वाले वीडियो में हम पढ़ चुके हैं। अब जो Sucrose के स्ट्रक्चर है उसे बनाने के लिए आपको इस ओ एच को हटाना पड़ेगा, और देखो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इस ओ एच को हटा दो यहाँ से, ठीक है, इस ओ एच को हटा देना है, दोनों के ओ एच हट जाएंगे, ठीक है, और एच टू ओ बाहर निकल जाएगा। देखो इससे आपको ये आपको ये जोड़ दिया और देखो इस कार्बन से आपको इसके फ्रक्टोज वाले कार्बन को जोड़ देना है, ठीक है। इस वाले से आपको यहाँ पे फ्रक्टोज वाले कार्बन को जोड़ देना है, ठीक है। यहाँ पे तो देख सकते हो ये है आपका Sucrose. बस दोनों के ओ OH को हटाया और दोनों के एक दूसरे से कनेक्ट कर दिया, आपका Sucrose का स्ट्रक्चर बन चुका है एकदम आसानी से, ठीक है। अल्फा ग्लूकोज बीटा फ्रक्टोज को जोड़ दिया, आपका Sucrose का स्ट्रक्चर बन चुका है, ठीक है। यही आपका Sucrose का ओपन स्ट्रक्चर, एकदम आसान था, ठीक है। इसका आप नाम भी लिख सकते हो पूरा Sucrose के ओपन स्ट्रक्चर का, ठीक है। अल्फा ग्लूकोज और बीटा फ्रक्टोज से मिलकर बना, इसका नाम क्या हो जाएगा आपका, देखो पहले इधर वाला तो आपको पता है ग्लूकोज का यूनिट है और ये आपका किसका, फ्रक्टोज का यूनिट है, ठीक है। फ्रक्टोज यूनिट लिख सकते हो ऐसे, ठीक है, ग्लूकोज यूनिट और फ्रक्टोज यूनिट इसी से मिलकर बना है आपका ये क्या, Sucrose, ठीक है। तो देख सकते हो ये आपका हो गया पूरा Sucrose. और इसके नाम आप पूरा कैसे लिख सकते हो, जैसे अल्फा ग्लूकोज और बीटा फ्रक्टोज था वैसे ही आपका इसका भी नाम होता है, ठीक है। अभी देखो हावर्थ संरचना बनाते हैं, फिर आपको हावर्थ संरचना पे पूरा नाम बताएंगे इसका, ठीक है। तो ओपन स्ट्रक्चर हो गया। आप बात करते हैं हावर्थ स्ट्रक्चर की कि हावर्थ स्ट्रक्चर आप कैसे बना सकते हो, ठीक है। तो चलो देखते हैं हावर्थ स्ट्रक्चर बनाना, वो भी एकदम आसान है, ठीक है। बस जैसे अल्फा ग्लूकोज, देखो इतना हावर्थ स्ट्रक्चर आप करते हैं। हावर्थ स्ट्रक्चर के लिए आपको अल्फा ग्लूकोज का बनाना आना चाहिए, अल्फा ग्लूकोज का हावर्थ स्ट्रक्चर और बीटा फ्रक्टोज का आसानी से जोड़ देना है बॉन्ड से, बस दोनों का बन, वही Sucrose का बन जाएगा, ठीक है। पूरा हमने इसके पहले वाले वीडियो में आपको सब सिखाया हुआ है, ठीक है। तो ये अल्फा ग्लूकोज का बनाएंगे और इधर आपको फ्रक्टोज का बनाना है, ठीक है। तो देखो दोनों का बना लेते हैं, आपका फ्रक्टोज का पहले इसका वो बना दो, ठीक है, यहाँ ऑक्सीजन और फिर आपका ये हो गया, ठीक है। तो देख सकते हो ये अल्फा ग्लूकोज और फ्रक्टोज का हो जाएगा, ठीक है। तो अब इससे हमें जोड़ना क्या है, एच और ओ एच उसी टाइप से जोड़ देना है और बना लेना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमने जोड़ा एच, यहाँ पे जोड़ दो ओ एच, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको बॉन्ड से जोड़ देना ओ एच और फिर यहाँ पे एच, फिर यहाँ पे बॉन्ड से जोड़ो, देखो यहाँ पे एच हो जाएगा आपका, यहाँ ओ एच, और फिर ऊपर आपको लिखना है यहाँ पे C H two O H और नीचे देखो यहाँ पे ऊपर C H two O H लिख दिया और नीचे एच लिख दिया, ठीक है। ये अल्फा ग्लूकोज का हो गया। अब फ्रक्टोज का बनाते हैं तो देखो आपको यहाँ पे एच हो जाएगा, यहाँ पे C H two O H, ठीक है। और फिर यहाँ पे आपको क्या करना है, तो देखो ओ, जैसे ये है आपको वैसे ही लिखते चले जाना है। देखो ओ एच फिर एच हो जाएगा आपका, फिर यहाँ पे आपको क्या करना है एच और ओ एच, फिर देखो इतना हो गया। अब आगे देखो इसको, इन दोनों को अभी छोड़ दो, ठीक है। यहाँ एक गड़बड़ हो गई, देखो ये आपका फ्यू फ्रक्टोज का बनाना था ना, तो ऑक्सीजन आपका ऐसे नहीं जुड़ेगा, इस पर जो जुड़ा हुआ है देखो इसका ग्लूकोज वाले में तो सही है, फ्रक्टोज वाले में थोड़ा गड़बड़ हो गया, इसको आपको चेंज कर लेना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आपका ये ग्लूकोज का ऐसे ही ऐसे जोड़ दिया, जैसे जैसे बांड लगे थे एच और ओ एच जुड़े उतना जोड़ दिया। अब देखो जी ऊपर यहाँ पे ये गड़बड़ हो गया, ठीक है। इसको आपको जब फ्रक्टोज का बनता है तो आपको ऐसे बनाना होता है, ठीक है। फ्रक्टोज वाले पे ऐसे होता है और आपका ग्लूकोज पे ऐसा होता है, ठीक है। तो ये फ्रक्टोज के लिए था और ये वाला आपका ग्लूकोज के लिए था, ठीक है। तो इसके स्ट्रक्चर याद कर लेना, गड़बड़ हो गई थी वो, ठीक है, सॉरी। तो देखो ये फ्रक्टोज का था आपका, अब इतना हो गया। आप देखो ये जो दो बॉन्ड बच रहे हैं इसके वाले, इसी से आपको इसको जोड़ देना है। देखो यहाँ पे आपका ये ये हुआ ऐसे, यहाँ बीच में लगा देना ऑक्सीजन को, ठीक है, ये आपका ऐसे जुड़ गया, ठीक है। जैसे वहाँ पे ऑक्सीजन दर्शाना पड़ेगा ना, तो इसलिए यहाँ पे एच और यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा C H two O H, ठीक है। यही आपका पूरा Sucrose का हावर्थ स्ट्रक्चर है। तो एकदम आसानी से बना लिया, अल्फा ग्लूकोज का स्ट्रक्चर याद किया, बीटा फ्रक्टोज का याद किया, दोनों को इस बॉन्ड से जोड़ दिया एच और C H two O H से, बस पूरा आपका क्या हो गया, Sucrose का बन गया। ये आपका अल्फा ग्लूकोपायरेनोज था और वो था बीटा फ्रक्टो फ्यूरेनोज, ठीक है। अब इसका पूरा नाम क्या हो जाएगा, वन अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज और, और बीटा डी फ्रक्टोफ्यूरेनोसाइड, ठीक है। ये Sucrose का पूरा नाम हो जाएगा, मतलब हावर्थ स्ट्रक्चर का, यही कह रहे थे, दूसरा नाम अभी आपको बताएंगे, ठीक है। तो Sucrose का देख सकते हो भैया, हावर्थ स्ट्रक्चर भी हो गया, ओपन स्ट्रक्चर भी हमने देख लिया, मोलेकुलर फार्मूला भी देख लिया, ठीक है। अब बात करते हैं Maltose की। Maltose का मोलेकुलर फार्मूला भी सेम होता है, C twelve H twenty two O eleven, ठीक है। ये आपका Maltose का फॉर्मूला होता है। आप बात करते हैं इसके ओपन स्ट्रक्चर की, ठीक है। तो आप देखो इसको बना के आपको दिखाते हैं ओपन स्ट्रक्चर कैसे बनेगा आपका Maltose का फॉर्मूला तो वही है, स्ट्रक्चर थोड़ा चेंज हो जाएगा बस, ठीक है। तो ओपन स्ट्रक्चर की बात करें तो कैसे बनेगा, ये देखो ये आपका बन चुका है इसका ओपन स्ट्रक्चर, ठीक है, देख सकते हो। जैसे उसको बनाया था वैसे ही है आपका, इसको भी आपको बनाना Maltose वाले का, ठीक है। ये इसका हो गया आपका Maltose का ओपन स्ट्रक्चर, ठीक है, पूरा देख सकते हो, ठीक है। तो ओपन स्ट्रक्चर है ये इसका, किसका, Maltose का। तो आसानी से इसको भी बना सकते हो आप, ठीक है। आपको ये याद करना होगा, एक दो बार प्रैक्टिस करोगे तो आसानी से तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो देख सकते हो Maltose का हो गया आपका, ठीक है। तो Maltose वाला भी हो गया। आप देखो बात करें इसके हावर्थ स्ट्रक्चर की, तो ओपन स्ट्रक्चर हो गया, मोलेकुलर फार्मूला आपने देख लिया। आप देखो बात करें हावर्थ स्ट्रक्चर कैसे बना सकते हो, तो देख सकते हो इसका भी आपका ग्लूको जैसे इस अभी Sucrose का था उसी टाइप का है, ठीक है। बस इसमें आपको दोनों, दोनों किसके लेने, ग्लूकोज के, ये भी ग्लूकोज का यूनिट है और वो भी ग्लूकोज का। तो देख सकते हो इसका ये नाम हो गया पूरा, ठीक है। तो ये Maltose का हावर्थ स्ट्रक्चर है, ठीक है, और ये इसका पूरा नाम, ठीक है। तो देख सकते हो और मोलेकुलर फार्मूला क्या था, C twelve H twenty two O eleven. तो देख सकते हो ये है Maltose भैया। अब बात करते हैं Lactose की, कि Lactose का आप कैसे करोगे। मोलेकुलर फार्मूला इसका भी सेम होता है, C twelve H twenty two O eleven, ठीक है। मोलेकुलर फार्मूला ये होता है C twelve H twenty two O eleven है यहाँ पे, ठीक है। वो आपका इलेवन हो गया, तो C twelve H twenty two O eleven. अब बात करें इसका ओपन स्ट्रक्चर कैसे बनाओगे आप लोग, ठीक है। ओपन स्ट्रक्चर तो उसका भी एकदम आसान है बनाना, ठीक है। तो चलो देखो ओपन स्ट्रक्चर इसका, देखो देखो यहाँ पे आपका ये यहाँ पे ओ एच हो गया, ठीक है। और फिर आपका देख सकते हो इसी टाइप से आपको बनाते चले जाना है, ठीक है। यहाँ C H two O H ये आपका देख सकते हो, ठीक है। इतना बना लोगे और यहाँ पर से ऑक्सीजन से जोड़कर आपको इससे जोड़ देना है, ठीक है।
इस वाले कार्बन से जोड़ दोगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपका लैक्टोज का ओपन स्ट्रक्चर, ठीक है। तो देख सकते हो एकदम आसानी से आप इसको भी बना सकते हो, ठीक है। तो पूरा ये हो गया लैक्टोज का ओपन स्ट्रक्चर, ठीक है। तो देख सकते हो आप बात करें इसका हावर्थ स्ट्रक्चर कैसे बनाओगे आप लोग, ठीक है। तो देखते हैं अब इसका हावर्थ स्ट्रक्चर, ठीक है, हावर्थ स्ट्रक्चर की बात करते हैं। तो देखो ओपन हो गया, अब देखो हावर्थ, ठीक है। हावर्थ ने जो इसका स्ट्रक्चर बनाया वो कैसे बनाया, देखो यहाँ पे ऑक्सीजन, फिर यहाँ पे आपको इस टाइप से बनाते चले जाना है, ठीक है। और इसी टाइप से इसको भी, इस पे भी आपका वही ग्लूकोज वाले ही दोनों अणु होते हैं, ठीक है। देख सकते हो पूरा आपको यहाँ पे C H two O H, फिर यहाँ पे एच, फिर आपका ये पूरा देख सकते हो, इस टाइप से आपको जोड़ देना है और इसका ये नाम हो गया, ठीक है। ये लैक्टोज का पूरा नाम है फोर ओ बीटा डी ग्लैक्टोपैरेनोसाइड, ठीक है। ये जैसा पूरा नाम है डी ग्लूकोपैरेनोज, ठीक है। ये इसका पूरा लैक्टोज का नाम है, ठीक है, हावर्थ स्ट्रक्चर का। तो देख सकते हो Sucrose देखा, Maltose देखा, लैक्टोज देखा। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। Okay, thanks for watching this video.